prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं prahar times. आपको बता दें जिस तरह से मुम्ब्रा शहर में अब पिछले कुछ दिनों से ट्रैफिक की समस्या लगातार जो है बढ़ती जा रही है और इसको अब संज्ञान में लेते हुए ट्रैफिक फ्री मुम्ब्रा जो संस्था है वो अब सामने आई है और उसके जो अध्यक्ष हैं वो करीम खान है। और आज अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर जो ट्रैफिक विभाग के इंचार्ज हैं दिलीप पाटिल, उन्हें जो है निवेदन देने के लिए यहाँ पर आए थे। हम बात करेंगे इन्हीं लोगों से कि क्या क्या आप लोगों ने मांग की है।
मैं Ashfaq Siddiqui, the founder of the TFM team. हमारे सीनियर साहब पाटिल साहब के पास आए थे ये रिक्वेस्ट लेके कि बस बहुत सारी चीज़ है, हॉकर्स को हटाया जाए, हॉकर्स को एक लाइन दिया जाए, रिक्शा वालों को एक स्टैंड दिया जाए कि वो रिक्शा खड़ी करे और पैसेंजर भी वहीं उतारे, कोई फर्क नहीं पड़ता 5 या 2 मिनट में यहाँ से वहाँ तक जाने के लिए, एक उनको प्रॉपर स्टैंड दिया जाए। अगर ये सब चीज़ थोड़ी सी भी चीज़ हो गई तो मेरे ख्याल से ये रिक्शा की और ट्रैफिक की समस्या बहुत हद तक का कम हो जाएगा।
करीम भाई, आप क्या कहेंगे?
मुम्ब्रा के हालात आज आप देख ही रहे होंगे कि आज Mumbra traffic के रिंग में, ट्रैफिक के जाल में फिर से फंसता चला जा रहा है। इसी में कई बीमार बेचारे ट्रैवल करते हैं, किसी को एयरपोर्ट जाना है, किसी को ऑफिस जाना है, लेकिन आज फिर ऐसे हालात, वही वाले हालात आ गए जो आज 4 साल पहले, 3 साल पहले थे। कोरोना काल खत्म होने के बाद जो लोगों का अब रोड्स पे जो आना है, जो लोगों का आवागमन चालू हो गया, तो ट्रैफिक ने फिर आज जाम कर दिया पूरे मुम्ब्रा को। उसी की मांग को देखते हुए, उसी के परेशानी को देखते हुए हम लोगों ने एक मांग रखी है। आज ट्रैफिक संदीप पाटिल साहब से, ट्रैफिक सीनियर साहब से हम लोगों ने एक मुलाकात की, एक मेमोरेंडम दिया है। हम लोगों ने मेमोरेंडम में हम लोगों ने अपने बहुत सारे पॉइंट्स इसमें लिख करके दिए हैं कि जैसे कि कुछ अनलीगल रिक्शास है, कुछ अनलीगल पार्किंग्स है और कई जो हॉकर्स है, एक लाइन, 2 लाइन, 3 लाइन, तो ये लाइन को सीधा किया जाए। अगर शासन प्रशासन लग जाए तो मैं समझता हूँ कि हॉकर्स एक लाइन में आ जाएंगे और जो फालतू रिक्शे है, जो फालतू पार्किंग है रोड पर, अगर इन पे सख्ती से कार्रवाई होगी तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं हमारे शहर खुले तरीके से घूम।
करीम भाई, आप लोग बोल रहे हैं कि रिक्शों पर कार्रवाई हो, जब कार्रवाई करती है ट्रैफिक विभाग तो आप ही लोग चले आते हो कि भाई गरीबों पे जुल्म हो रहा है, क्यों कार्रवाई हो रही है?
जी, मैं तो समझता हूँ कि अगर आपने ये बात बोला कि आप ही लोग आते तो मुझे आपने कभी ऐसे चीज़ पे नहीं देखा होगा कि किसी पे कार्रवाई हो रही है। अभी कोई एक लड़का इधर खड़ा था, बोले करीम भाई मेरी बाइक पकड़ ली है, तो बोला क्यों? तो बोले अनलीगल, बोले मैं लाइन के उस तरफ खड़ा रखा था। बोला मैं साहब को बोलता हूँ डबल फाइन मार दो। तो अब मेरा नाम तो मतलब ठीक है, शहर है, नेतागिरी होती है, सोशल लोग है, तो कहीं ना कहीं लोग आते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई फोन करे कि भाई मेरी गाड़ी पकड़ ली गई है, मेरी अनलीगल,
नहीं, नहीं, वैसी कार्रवाई नहीं। अगर कभी भी ट्रैफिक विभाग के लोग सड़कों पर उतरकर कार्रवाई करते हैं रिक्शों पर, अवैध रिक्शा है, कैसा रिक्शा है, उसको पकड़ते हैं तो तमाम नेता शहर के यहाँ आ जाते हैं कि क्यों कार्रवाई हो रही है, गरीबों पे जुल्म हो रहा है। ये तो
जी बात ये भी सच्चाई है, लेकिन मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा, उन नेता लोगों से भी, उन सोशल लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि शासन को अपना काम करने दिया जाए। अगर ट्रैफिक से निजात पाना है तो शासन को अपना काम करना
अक्सर देखा जाता है जो लोग यहाँ आते हैं कि गरीबों पे जुल्म हो रहा है, वही नेता आते हैं, सीनियर पीआई से मिलते हैं और कह के जाते हैं कि अवैध रिक्शों पर कार्रवाई हो, और जब कार्रवाई होती है तो वही आते हैं यहाँ पर कि नहीं नहीं कार्रवाई क्यों हो रही है, ये तो जुल्म हो रहा है।
है। ये मैं तो बोलता हूँ कि सीनियर साहब का काम है कि सीनियर साहब खुल करके बाइट देते हुए कि आप ही लोग बोलते हो कि अनलीगल रिक्शे चल रहे हैं, अनलीगल पार्किंग से, और जब हम कार्रवाई करना था तो आप ही लोग आते हो बचाने के लिए। तो सीनियर साहब को भी आगे बढ़ के बाइट दे देना चाहिए, मीडिया में बाइट देना चाहिए।
तो अभी मुम्ब्रा शहर में जो ट्रैफिक जाम हो रही है, इसको लेकर आप लोग क्या करने वाले हैं आगे?
जी हम लोग तो साहब का मानना है कि जैसे आप लोग पहले काम करते थे, TFM का एक ग्रुप बना करके हम लोग, आपने अक्सर देखा होगा कि हम लोग रेड कलर का जैकेट पहन के 50 से 100 लोग हम लोग हमेशा काम करते थे। तो सीनियर साहब जो ये जो आए दिलीप पाटिल साहब, उनका मानना है कि मुझे फिर से कंपनी दो, मुझे आप लोग फिर से मदद करो, तो हम लोग मदद करने तैयार है, कोई बात नहीं। लेकिन पहले शासन अपना काम करे। जो अनलीगल पार्किंग्स है उसको हम लोग नहीं हटा सकते, हम लोग सिटी बजा के लोगों के पास करते, हम लोग फाइन नहीं मार सकते, हम लोग अनलीगल रिक्शा को नहीं हटा सकते, हम लोग अनलीगल हॉकर्स को नहीं हटा सकते। ये काम अगर सिस्टम शासन और प्रशासन अपना काम करता है तो हम अपनी मेहनत करने के लिए तैयार।
अच्छा, तो आपने अभी पूछा है ना उनसे कि आप लोग रोड से गाड़ियां क्यों नहीं हटा रहे, तो क्या उन्होंने कहा?
जी वो तो अभी कल का जो केसेस है, कल का केसेस साहब ने बताया कि 150 केसेस बने हम लोगों ने, तो उनके कार्रवाई चालू है। और शहर को भी एक चाहिए कि अगर शहर के लोग भी, इस शहर में रहने वाले लोग भी अगर चाहते हैं कि ट्रैफिक स्मूथली चले तो
तो आप पूछे नहीं कि कार्रवाई कैसी चालू है, अभी भी पार्किंग में गाड़ियां खड़ी हैं बड़ी बड़ी।
जी 150 फाइन हुआ है, 1.5 लाख फाइन नहीं हुआ। जिस दिन 1.5 लाख फाइन पहुंचेगा ना 1.5 लाख लोगों पे, उस दिन मैं समझता हूँ कि सीधे हो जाएंगे हमारे मुम्ब्रा के लोग।
चलिए मुम्ब्रा की ट्रैफिक की बात है, जो कल्याण फाटा है, मुम्ब्रा बाईपास है, यहाँ पर भी रात में बड़ी ट्रैफिक जाम रहती है। आपने कभी जानने की कोशिश की कि आखिर यहाँ ट्रैफिक क्यों जाम रहती है?
जी मैंने हमेशा जानने की कोशिश की, मैं रहता हूँ उस पट्टे में हूँ और मैं अक्सर उस इलाके में घूमता हूँ, मैं तो पैदल ही घूमता हूँ, मैंने अक्सर देखा है। एक तो आज जो रोड के जो ब्रिजेस के काम चालू है, कोई रोड्स के जो काम चालू है, तो कहीं कहीं पर बॉटल नेक हो गया, कहीं कहीं पर रास्तों पर भी देखेंगे आप पाइपलाइन निकली हुई है, कहीं पर क्या निकला हुआ है। तो ये हमने उस टाइम पे भी, लास्ट टाइम पे भी हमने मीटिंग में बोला था कि भाई पहले इसको दुरुस्त कर रहे हैं आप लोग, तो दुरुस्ती का काम चालू है, देखते हैं अभी कोशिश हमारी भी चालू है, डिपार्टमेंट की भी कोशिश है चालू।
कई ट्रक ड्राइवर ऐसे जो कॉल करके बताते हैं कि जो वसूली हो रही है बाईपास पे, कल्याण फाटा पे, घंटों ट्रक खड़े रहते हैं, नंबर से लिया जाता है फिर आगे जाने दिया जाता है। आप लोग इस पर कब उतरोगे?
जी ऐसे भी मामला नहीं, ऐसे भी मामला कई हद तक मैं भी जानता हूँ और कई हद तक मेरे भी सामने आए हैं ऐसे मामला।
ये सब मुद्दे आप लोगों को नहीं नजर आते?
इस मामला पे भी हम लोग ट्रैफिक सीनियर साहब को मेमोरेंडम देंगे, इंशाल्लाह जरूर देंगे और ऐसे मामला को खत्म करने के लिए बोलेंगे।
लेकिन कब खत्म होगा ये नहीं समझ में आ रहा है किसी को भी। शहर का कोई भी नेता इस पे नहीं बोलता, खामोश रहते हैं।
जी कोई बोले नहीं बोले, हम जरूर बोलेंगे, हम जरूर मेहनत करेंगे, जरूर काम करेंगे।
कल्याण फाटा पे भी वैसे होता है, टोल नाके पे भी ऐसे ही हो रहा है।
जी जरूर है, ये इस बात को मैं नकार नहीं रहा हूँ इस्लाम भाई कि नहीं होता है।
आप लोग एक्शन लेंगे इस पे, इस चीज के बारे में आप लोग ट्रैफिक विभाग से मिलेंगे, डीसीपी से मिलेंगे, देंगे मेमोरेंडम देंगे कि आखिर यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है।
जरूर मिलेंगे हम डीसीपी साहब से भी अभी जल्दी ही मिलेंगे। हमारा शिष्टमंडल TFM का शिष्टमंडल जरूर मिलेगा और आपको ही लेके चलेंगे हम कवर करने इंशाल्लाह। आपके सामने मेमोरेंडम देंगे कि मामला को कम से कम लगाम लगाए।
तो आपने सुना कि जिस तरह से जो ट्रैफिक फ्री मुम्ब्रा के जो अध्यक्ष है करीम खान, उन्होंने साफ तौर पे कहा कि उनकी जो टीम है वो आज से जो मुम्ब्रा शहर में जो है ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए उतरेगी और ख़ास तौर पे जिस तरह से चाहे वो कल्याण फाटा हो गया या वाई जंक्शन हो गया, यहाँ पर भी जो ट्रैफिक जाम की स्थिति पैदा होती थी और भी वहाँ की जो समस्याएं हैं उनको लेकर भी ये आगे काम करेंगे। कैमरामैन जफर के साथ इस्लामुद्दीन खान, prahar times, मुम्ब्रा।